हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा यदि आपकी जो गाय भैंस है उसकी बच्चेदानी पर यदि जब गांठ बन जाती है तो क्या इलाज करना चाहिए, या यदि आपका पशु बार बार Repeat होता रहता है, या आपका पशु हीट में नहीं आता है, या आपका पशु हीट लंबे समय तक बनी रहती है, ये सभी के सभी जो कारण है तीनों, ये एक ही जो ये पशु की जो बच्चेदानी पर गांठ है उसके इर्द गिर्द घूमते हैं। तो पूरी डिटेल से बताया जाएगा, वीडियो को तो स्किप करके मत देखना, पूरा देखना, पूरा देख लेंगे, पूरा प्रॉपर नॉलेज आपको मिल जाएगा। देखो, जब भी यदि आपकी गाय भैंस हैं, बहुत से जब प्रकार के जो पशुपालक हैं या डेयरी फार्मर हैं, उनमें पशु में इस तरह की दिक्कत देखने को मिलती है। या यदि आपका पास यदि जो एआई वर्कर या पशु चिकित्सक जब भी आपकी गाय भैंस की यदि बच्चेदानी को चेक करता है या सर्विक्स को चेक करता है या एआई करता है, या यदि आप दिखाते हैं उसे जिस प्रकार से Repeat हो रहा है या हीट में नहीं आ रहा है, कई कारण हो सकते हैं, तो वो आपको बताता है कि आपके पशु की बच्चेदानी पर गांठ बन गई है। ये एक कॉमन लैंग्वेज है जो आप अच्छी तरह से समझ आते हैं कि बच्चेदानी पर गांठ बन गई। अब बच्चेदानी पर गांठ कैसे बनती है, कौन सी गांठ है जिसकी वजह से आपकी गाय है वह हीट में नहीं आ रही है या ठहर नहीं पा रही है, तो पूरी डिटेल से बताया जाएगा। देखो, जब भी यदि आपके पशुओं पर जिस प्रकार से सिस्ट होते हैं, इसी तरह से ये गांठें, इनको हम गांठें बोलते हैं। जिस प्रकार से यदि आपके पशु में जिस प्रकार से Follicular cyst बन गया, आप Follicular cyst के बारे में तो आपको कई बार जो वेटरनेरियन है वह तो अच्छी तरह से जानते हैं। तो Follicular cyst की वजह से क्या होता है कि आपका पशु लंबे समय तक हीट में रहता है। आपने देखा होगा कि कई बार पशु है वो लंबे समय तक हीट में रहता है। जैसे आज हीट में आया, लगातार पाँच से दस दिन तक हीट में रहता ही रहता है, बोलता रहता है, डिस्चार्ज देता रहता है, और फिर जैसे हीट पाँच दस दिन बाद में थोड़ा रुका और फिर दसवें दिन वापस हीट में आया। क्योंकि जब Follicular cyst की वजह से आपके पशु में जो हीट का टाइम है, जो हीट साइकिल है, वह आपको कम लगने लग जाती है। उसकी वजह से भी क्या होता है कि आपका पशु बोल नहीं पाता है या ठहर नहीं पाता है, बोलता तो है लेकिन ज्ञाप भी नहीं हो पाता है क्योंकि वह सिस्ट बनी हुई है। इसी तरह से एक सिस्ट और होती है, जिस प्रकार से आपको मैं दो तरह की सिस्ट के बारे में बताऊंगा, वही आपके पशु में इस तरह की दिक्कत देखने को मिली। जिस प्रकार Luteal cyst है, Luteal cyst की वजह से क्या होता है कि आपका पशु जिस प्रकार से एक बार हीट में आ गया और आपने उसकी एआई करवा लिया, कोई नेचुरल करवा लिया, और बाद में आपके पशु में आपने सोचते हैं कि आपका पशु ब्याह जाएगा ब्याह जाएगा, लेकिन वह समय निकाल लेता है। और फिर आप चेक करवाते हैं, जिस प्रकार से पाँच महीने छः महीने बाद में आपको डाउट होता है कि अपना पशु में हो सकता है कि ये या भी नहीं हो। जब पशु चिकित्सक चेक करता है तो वो बताता है कि आपका पशु प्रेग्नेंट नहीं है। और Luteal cyst की वजह से ही आपका पशु कई बार क्या होता है, हीट में नहीं आता है, या तो कई बार आ जाता है तो लंबे समय तक बाद में फिर लंबा चला गया, हीट में नहीं आता है, और कई बार बिल्कुल भी आपका पशु हीट में नहीं आता है। तो इससे क्या होता है कि आपके पशु में जो bachedani पर जो ये गांठें बन जाती हैं उसकी वजह से आपके पशु में इस तरह की दिक्कत देखने को मिलती है, लंबे समय तक हीट में रहता है, हीट में नहीं आ पाता है। तो इसके लिए क्या करना चाहिए? देखो, जितने भी जो डेयरी फार्मर पशुपालक हैं, चाहे एक या दो गाय रखते हो या ज़्यादा रखते हो, सबसे पहले आप उनको समय समय पर डीवर्मिंग कराते रहें। देखो, डीवर्मिंग का बहुत बड़ा रोल होता है पशुओं को किसी भी तरह की बीमारियों से बचाने के लिए या अदर बीमारी आपके पशुओं के शरीर में होने के लिए बचाने के लिए भी डीवर्मिंग से आप बचा सकते हैं। तो डीवर्मिंग आप उस पशु की करवा दें समय समय पर। रही बात एक, आप अपने पशुओं को अच्छी कंपनी का, ब्रांड का मिनरल मिक्सर पाउडर आप उसे देते रहें, क्योंकि मिनरल्स यदि आप अपने पशुओं को देंगे तो उसकी वजह से मिनरल्स है, विटामिन्स हैं, जिसकी वजह से आपके पशुओं में इस तरह की डेफिशिएंसी नहीं होगी, क्योंकि मिनरल्स और विटामिन्स की डेफिशिएंसी की वजह से आपके पशु में इस तरह की दिक्कत होती है। तो इसके लिए अच्छे ब्रांड का मिनरल्स जिसके अंतर्गत पर्याप्त मात्रा में विटामिन हो, विटामिन ए, डी और कॉपर, कोबाल्ट, जिंक, सेलेनियम, जितने भी प्रकार के जो एलिमेंट्स होते हैं वह सभी के सभी उसके अंदर हों। कौन सा ऐसा अच्छा मिनरल मिक्सर है, मेरे चैनल पर डिटेल से वीडियो बनी हुई है मिनरल मिक्सर के बारे में, बहुत सी वीडियो, उनमें से कोई सा भी अच्छा मिनरल मिक्सर पाउडर ला करके आप अपने पशुओं को 100 ग्राम पर डे के हिसाब से कंटिन्यूटी दे सकते हैं यदि आपको इस तरह की बीमारियों से बचाना है तो। साथ साथ आपको इसमें दिक्कत होती है हार्मोन का अनबैलेंस, हार्मोनल का यदि अनबैलेंस रहेगा, हार्मोन का यदि दिक्कत होगी तो आपके पशु में इस तरह की दिक्कत देखने को मिलेगी। तो इसके लिए आपको जो प्रयोग करना है उसमें आप जो इंजेक्शन प्रयोग कर सकते हैं, जिस तरह से आप वेटमेट क्लोप्रोस्टिनोल साल्ट का जो इंजेक्शन आता है, जिस तरह से वेटमेट का प्रयोग आप अपने पशुओं में करवा सकते हैं। यदि इस तरह की सिस्ट बनी हुई है तो आप इसे 2 एम एल इंट्रामस्कुलर आप उस पशु को लगवा सकते हैं। यदि आपको इससे भी अच्छा यदि रिजल्ट लेना है इंजेक्शन से तो आपको जोलकोल डी जो कि केरस का आता है, जिसके अंदर डी क्लोप्रोस्टिनोल साल्ट आता है, इसके बारे में भी मेरे चैनल पर डिटेल से वीडियो बनी हुई है, पूरी इंजेक्शन के बारे में डिटेल से जानना है तो जाकर के देख सकते हैं। ये भी 2 एम एल आता है। तो आप इस इंजेक्शन का प्रयोग डी जोलकोल डी यानी डी क्लोप्रोस्टिनोल साल्ट का प्रयोग आप अपने पशुओं में 2 एम एल करवा सकते हैं यदि आपका पशु में इस तरह की यदि दिक्कत हो तो।
ये इंजेक्शन लगवाएंगे तो आपके पशु में बहुत ही जल्दी आपको रिकवरी मिलेगी। जो सिस्ट बने हैं वह भी गायब हो जाएंगे और जो आपके पशु में जब भी हीट में आएगा तो आपका पशु कंसीव भी करेगा। रही बात एक और बताना चाहता हूं कि इस तरह की दिक्कत से बचने के लिए यदि आपको फिर भी दिक्कत लग रही है, यदि आपका पशु हीट में नहीं आ रहा या अदर भी जो दिक्कत है, तो आप दसवें या ग्यारहवें दिन आपको इन इंजेक्शनों को रिपीट भी करवा सकते हैं। और उसके बाद में यदि आपका पशु जब हीट में आता है तो आप उसे एआई या नेचुरल करवा करके आप अपने पशु को गाभिन ठहरवा सकते हैं। यानी इससे आपके पशु की जो बच्चेदानी की गांठ है वह गायब हो जाती है और आपका पशु कंसीव कर लेता है। देखो, मैंने आपको ज़्यादा इसमें इंजेक्टेबल नहीं बताया, और भी बहुत इस तरह की इस कैटेगरी के अंतर्गत कई इंजेक्शनों का प्रयोग किया जाता है। यदि आपको पूरी और भी डिटेल से जानना है तो नीचे जाके आप कमेंट में लिख सकते हैं, आपको पूरी डिटेल से जितने भी जितने इंजेक्शन आते हैं या किस स्टेप बाय स्टेप आपको लगवाने चाहिए वह भी मैं आपको बना करके इस चैनल पर वीडियो डाल दूंगा। लेकिन आपको जो ये नॉर्मल जो कॉमन बातें हैं, लगभग लगभग 90% आपकी जो गाय भैंसें हैं इस तरह की दिक्कत से आपको इन इंजेक्शनों से ही इलाज हो जाता है। जब हीट में आ जाती हैं तो उसके बाद में आपको ई आई व नेचुरल करवाने के बाद में पाँच से छः दिन बाद में आप उसे जो प्रोजेस्ट्रोन इंजेक्शन है उस तरह के इंजेक्शन का आप प्रयोग करवा लेना है, ताकि आपके पशु में किसी भी तरह की हार्मोनल की दिक्कत आपके पशु में न हो। और रही बात यदि आपको पूरी जो स्टेप बाय स्टेप जानना है तो आपको डिटेल से वीडियो मिल जाएगी, उसके बाद स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा तो यही वीडियो कम से कम पंद्रह से बीस मिनट की बन जाएगी। ये वीडियो अच्छी लगी है नीचे जाके आप कमेंट में लिखें, मेरी वीडियो को जितना हो सकता है वेटरनरी असिस्टेंट या पशुपालक उनके साथ शेयर कर दें, और जो मेरे नए चैनल हैं उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहाँ पर जा कर के आप उन्हें Subscribe कर सकते हैं, क्योंकि वहाँ पर भी उस चैनल पर भी आपको समय समय पर बहुत ही अच्छी और प्रॉपर सही और सटीक जानकारी के साथ आपको वीडियो मिल जाती हैं। जो इस चैनल पर अभी नहीं जुड़े तो आप इस चैनल को भी Subscribe कर सकते हैं, क्योंकि इस चैनल पर भी आपको सही सटीक जानकारी समय समय पर दी जाती है। इसी तरह से वीडियो देखते रहें, इसी तरह से आप मेरे को प्यार देते रहें। Thanks, धन्यवाद।